मा दिक्कित हर्मा, पाकिस्तानोत हम्पुर्ण रुपे अराजक पोरिस्थिती, पाकिस्तानोत हम्पुर्ण रुपे हाहाकार, पाकिस्तानोत प्राक्टन प्रधान मंत्री इम्रान खानोक, ग्रैप्तार करा होल और टार पासोते जोली उठील पाकिस्तान, पाकिस्तानोत सो द पाकिस्तान अबस्ता जोरिरी काली नवस्तार डिखे पाकिस्तान आईन श्रिंकोला परिस्तिते नुहा है से पाकिस्तान अथ प्राक्तों प्रधान मन्ची इम्रान खना ग्रप्टार इम्रान खना ग्रप्टार अख लोएप इस्लाम अबद अधुत्त प्रप्टा परिस्तिती इम्रान खानों गेरप्तार बिरुटितार कोड़ी रासी पत नजी घंसथी मायुकेतर घाटिर में अग्नि आपश्जुक कोड़ी ले पाकिस्तान धननताई पाकिस्तानों काट भूरद्हू मैं कुटितार मुटिताई पाकिस्तान इम्रान खानोग ग्रप्तर टार लोगोटे हाहाकार लोगे-लोगे हाहाकार पाकिस्तानोग ए आमी आपधालोगों ग्रिस्तांग पते कोई है शूँ हाहाकार पोरिस्तिती पाकिस्तानोग पाकिस्तान अठ अमपुर्ण रुपे हाहाकार पॉरिस्तिती आइन श्रिंक कला पॉरिस्तिती नुहुआ हुई से पाकिस्तान अठ अरे याषकेनाए इम्रानखानो ग्रेपटर कोरीलो इजय डिस्तांखो पाकिस्तान अठ हाहाकार पॉरिस्तिती पाकिस्तान अठ लो एंऔर हुंपुर्ण पाकिस्तान अंगर्ध फोलुँण मैरी occasions, पाकिस्तानाथ यहां। फॉरिस्थिती, भांगी सिंगी लण्दबन्धक रा होई से पाबलिक प्रपार्टी, भांगी सिंगी लण्दबन्धक रा होई से सरकारी गाज्जालोय होमु। आनकी बायु खेनार घाटी तुखmaय अग्टिखॉंग जुक्पुरी से इम्रान खन और होमट ठोके और त्या पाकिस्तान अब हाँ हाँ कार पॉरिस थी तुरुट इसलामबाद के लिए निकल रहो हूँ पिर से मेरी अदालत में पेशिया हैं निकलने से पहले दो बाते करना चाता हैं सबसे पहले आईस पियर ने बिया है कि अदारे की तोहीन कर दी, फौज की तोहीन कर दी कि एक आफिसर का नाम ले दिया, इंटेलिजिंस आफिसर का जो जसने दो दफा मुझे कतल करने की कोशिश की आईस पियर साहिब ज़रा मेरी वार से बात सना, इस्ज़त सिर्फ एक अदारे के नहीं है, इस्ज़त कौम में हर शेरी की होनी चाहिए, इस वकद कौम की सबसे बड़ी पार्टी का सरबरा हूँ, पचास साल से कौम मुझे जानती है, मुझे कोई जूट बोलने की जरूरत नहीं है, इस आदमी ने दो दफ़ा मुझे कतल करने की कोशिश की और जब भी इन्वेस्टिगेशन होगी, मैं ये साबित करूंगा, कि ये वो आदमी था, और इसके साथ एक पूरा टोला है, और इसके साथ कौन है, वो भी कौम, सब कौम को पता है, आज सोशल मीडिया के सब को पता है, वो कौन है, सवाल मेरा ये है, कि क्या एक मुल्क का एक्स प्राइम मिनिस्टर, क्योंके इस आदमी का नाम आ गया, मैं अपना F.I.R. नहीं कटवा सका, पता तो सच और जूट तब चले जब इन्वेस्टिगेशन होती, F.I.R. इसके खलाफ होती, इन्वेस् दूरता सामने आ जाना था, इतना ताकतवार शक्सियत कि मैं एक्स प्राइम मिनिस्टर, अपनी पंजाब की हकूमत होते हुए, हम इन्वेस्टिगेशन, F.I.R. में इसका नाम नहीं दे सके, उसके बाद, पंजाब की हकूमत की J.I.T., दो पुलीस आफिसर ने जुने इसक कहने पर रिकॉर्ड किया था, उसकी स्टेट्पंट्स नवीद शूटर की, हम दो आफिसर जो रिकॉर्ड किये थे, पंजाब के पुलीस आफिसर, डी पियो गुजरात और सी सी पियो, सी टी डी, उन्होंने हमारी इन्वेस्टिगेशन के अंदर आने से मना कर दिया, कौन पीछे, कौन इतना ताकतवार था, उसके बाद जब इन्वेस्टिगेशन में ये थाबित हो गया, कि तीन शूटर थे, जब जी आइटी में थाबित हो गया, कि तीन शूटर जिन्होंने गोलिया चलाई, बनिस्बत जो इनका प्रॉपगेंड़ा था, कि सिर्फ एक दिनी चाहिए चार, क्योंकि उन्होंने सेबोटाज करने की कोशिश की, कौन था उनके पीछे, कौन इतना ताकतवार था, और उसके बाद, जुडिशल कामपलेक्स, मैं साबत करूँगा कि आईएसाई ने सारी एक रात पहले उसको टेक ओवर किया, साबत करूँगा कि सीटीटी के कपड़ों के अंदर, और वुकला के कपड़ों के अंदर आईएसाई थी वहां, साबत करूँगा कि एक ब्रिगडियर बैठा हुआ था, वहां मुझे नाम भी उसका बताऊंगा, जो सारा मॉनिटर कर रहा था, क्या काम था, आईएसाई का वहां, साबत करूँगा कि उन की जुरत नहीं थी कि आगे बढ़ें, क्योंकर ये मुकदस गाए हैं, कानून से उपर हैं, आईएसबी आर साहिब, जब एक एदारा अपनी काली बेड़ों के खिलाफ एक्शन लेता है, वो अपनी क्रेडिबिलिटी बेतर करता है, एक जो एदारा करप्ट लोगों को, दो नम्मर लोगों को पकड़ता है, वो अधारा मजबूत होता है, अगर शौकत हाने में कोई डॉक्टर गलत काम करें, या कोई भी करें, हम एक्शन लेते हैं, हमारी अधारे की करें,